तो बड़ी खबर, NIE को सौपे, ITS के दस्तावेच से ये बड़ा खुलासा हुआ है कि सचन वजह के सामने ही मनसु किरेंग की अत्या हुई थी मनसु किरेंग की अत्या की जगाह पर वजह मौझूद था मनसु के अत्या हुने के बाद सचन वजह मुंबई लोटा सचन वजह ने मुंबई के डोंगरी में एक बार पर चापा मारा मनसु केस में गुमरहा करने के लिए बार पर ये चापे मारी की कारवाई हुई थी टिपसी बार पर चापे के बाद पुलिस हेटकॉर्टर गया वजह C.I.U. दफ्तर में वजह ने फोन चार्जिन पर लगाया ताकि फोन की लोकेशन को गुमरहा करने की कुशिश की गई उसके जरिये सचन वजह ने पुलिस हेटकॉर्टर में होने का जूट बोला चार मार्च को पुलिस हेटकॉर्टर में होने की बात कही तो ये बड़ी खबर बड़ा खुलासा इस मामने से जुड़ा हुआ मनसु खिरेन की जब हत्या हो रही थी तो उस वक्त वही पर मौजूद था सचन वजह यानि सचन वजह के सामने ही मनसु खिरेन की अत्या की गई है और जो दस्तावेज ATS की तरफ से सौपे गए है नाईये को उसी आधार पर ये खुलासा हुआ है सुत्रों से बड़ी जानकारी मिल रही है कि अत्या के बाद दोंगरी के बार में छापे मारी की कारवाई के लिए गया था गुमराह करने की ये पूरी कोशिश थी और इसी लिए टिपसी बार पर छापे मारी की गई थी सचिन वज़े की तरफ से और उसके बाद चार माच को पुलिस हेड़कॉर्टर में होने की बात वज़े ने कही थी जो की साफ़तोर पर यहां जूट है मुबाइल फोन को भी चार्जिंग पर लगा कर गया था वज़े ताकि लोकेशन को लेकर गुमराह किया जा सके ये जो ATS ने दस्तावेज सौंपे हैं NIA को उन तमाम दस्तावेजों के आधार पर सूतरों से ये जानकारी मिल रही है मनसु खिरेन की हत्या जब हुई उस वक्त सचिन वज़े वहीं पर मौजूद था और उसके बाद वो वापस मुंबई लोटा है सचिन वज़े ने मुंबई के एक डोंगरी में एक बार पर छापे मारी की थी ये सब कुछ उसने गुमराह करने के लिए का NIA को सौपे गए, ATS के दस्तावेज से ये बड़ा खुलासा हुआ है, बड़ी जानकारी आपको दे रहे है सचिन वज़े के सामने मंसुख हिरेन की हत्या हुई है, उन दस्तावेजों के आधार पर ये जानकारी मंसुख हिरेन की अत्या की जगाह पर वज़े मौजुद था मंसुख के अत्या हुने के बाद सचिन वज़े मुंबई लोटा सचन वजे ने मुंबई लोटकर एक बार पर जोके डोंगरी में है वहाँ पर छापे मारी उसने की मन्सु केस में गुमरहा करने के लिए बार पर छापे मारी की ये कारवाई की गई थी सचन वजे के तरफ से सुत्रों से जानकारी मिल रही है टिपसी बार पर छापे के बाद पुलिस हेड़क्वाटर गया वजह तो दो तस्वीरे देखिए मनसुक का मर्डर जो की अभी तक एक मिस्ट्री लेकिन हर दिन एक नया खुलासा जो की इसे और उल्चा रहा है वजह के बुमिका को लेकर शुरुवात से ही सवाल परिवार भी उठा रहा था और इस केस की पड़ते जैसे खुली वो सवालिया निशान सचन वजह की तरफ उठाती रही और अब ये बड़ा खुलासा उन दस्तावेजों के आधार पर सुत्रों से ये जानकारी है कि जो ATS की तरफ से दस्तावेज NIA को सौपे गए हैं उसके मताबिक सचन वजह वही मौजूद था जहां मनसुका मडर हुआ सिधे रुकर लेते हैं और ज्यादा जानकारी के साथ मेरे साथ अंकुर त्यागी हमारे साथ जुड़ गए हैं अंकुर ये बड़ा खुलासा है उन दस्तावेजों के आधार पर जो ATS के पास थे लेकिन अब NIA के पास है अब देखें ये जो स्टेट्मेंट था जो बज़े ने ATS मारफशा ATS को पूछ ताच में गिया था जब स्टेट्मेंट करवाया था तब उसने वाली बात कही थी कि मैं तो डोंगरी इलाके में था आप मेरी मोबाल की लोकेशन देख लीजिए सब को पता है वो खुद कि मैं तो डोंगरी में था और चीज को इस थीओरी को एस्टबिश करने के लिए वो बकाइदा रात के 11 बच कर अर्ट पर हो जाता थी है जो डोंगरी इलाका है साउट मॉंबई का इलाका आता है वहां पर एक बार है टिपसी बार्मार प्रॉपर रेड माली जाती है लेकि कहाने इस से पहले शूरू होती है ए टीज के सोर्स जो हमें कर रहे है वो कहानी साड़े अाठ बजे के है साड़े आट बजे मंसू ऊइक कॉल आता है और वो अपनी पहचान च्छेपा कर, वो मिलने के लिए बुलाता है, गावडे नम की इस्तमाल करता है, इसके लिए अपनी कार नहीं लेता है, मनसुप न अपनी बाइक का इस्तमाल करता है, वो ऑटो लेके जाता है, उस रोकेशन पर जहां पर उसको भूलाये गया था, नो बजे उसको अगवा कर लिया जाता है और इस वक्त जब अगवा कर लिया एक कार में रखा जा रहा होता है उस वक्त सचिन वजे वही पर मौझूद था यह बहुत बड़ा खुलासा अभी तके एडियस की सूर्सस हमें कर रहे हैं यह बड़ा खुलासा है और अब उमीद इस वात को लेकर की जा सकती है कि जब और पड़ते खुलेंगी तो तस्वीर पूरी तरह से साफ होगी फिलाल शुक्रिया आप उर्डियस आप प्रवलबाब अगूबले अब गूलोड़ इनाप्स तो डूलोड इच बड़ाई आपर कर दो ड़ाई जब इनापकूपर